आज के इस आफ्टनून मैच में आप सभी का स्वागत है विकेट सक्त रखी गई है यकीनें ज़्यादा उच्छान मिलेगा आज गेंद बाज को कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत के गेंद बाजी करने का फैसला किया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलाडी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में अमपार्ज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैट्सवन पिछ की और बढ़ते हुए सब तयार इनिंग्स की पहली गेन के लिए तेज गेन बाजी को खेलना पसंद करता है ये बल्ले बाज कमाल की बल्ले बाजी खूबसूरत शाट कमाल गए शाट चौका मिलेगा वा क्या कड़क शाट मारा है अच्छी गेन और आउट बिलकुल टाइम नहीं कर पाए बल्ले बाज इस विकेट की तलाश थी इने कैपटन काफी खुश गेन बाज से तेज करारा शाट चार रन के लिए क्या खूब टाइमिंग थी इस स्टेज में सिंगल देने के लिए बढ़िया चार रन गेन बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैथ था तेज करारा शाट चार रन के लिए क्या खूब टाइमिंग थी गेन बाजों को ज्यादा अनुशासन से गेन बाजी करनी होगी अब बहुत अच्छे रनिंग बेट्विन दे विकेट्स और ये मिस फील्डिंग शायद बॉल की गती भाप नहीं पाए खिलाडी सही जगा पे मौजुद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं और आसानी से कैच लिया वाँ मौजुद फील्डर ने इस विकेट्स की तलाश थी ने कैपटन काफी खूश गेन बाज से कप्तान ने बढ़िया फील्ड लगाई है और गेन बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेन बाजी कर रहे है जबर्दश और बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेन गई सीधा हवाई यात्रा पर तो ये बल्ले बाजी और गेन बाजी दोनों के लिए ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा इसके साथ इनके पचास रन पूरे क्या बल्ले बाज फिर से बाउंडरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं करारा शौर और पहुचा दिया है ग्राउंड के बाहर अरी की आखरी गेन आपके सामने वाँ इससे कहते हैं अद्बुत कैच कैच अफ दे मैच की श्रेड़ी में इसे जरूर शामिल करना चाहिए फिल्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर तेज गेन बास को लाया गया है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए करारा शाट बल्ले बास का और ये छे रन रहे होंगे क्या शाट लगा है फिल्डर्स बने दर्शक्राइब मेर् आसाट का बनके लिए्ट के लिएдо ये जाट एक के लिए छिए और ये मैक्सिमम गें जाएगी बाउंडरी के उपर से चक्के के लिए बहुती लंबा और उन्चा शॉट लगाया है च्छे रन गेंबाद अपने प्रिफर्ड एंड से गेंबादी करते हुए तकड़ा शॉट बले के एक दम बीच से निकली ये गेंद आसानी से केला एक रन के लिए काफी नज़्दी की मामला और यह आउट बड़िया फिक अपन फ्रोट इस विकेट की तलाश थी इन्हें कैप्टन काफी खुश गेंद बाद से समझ नहीं आया हमें क्या करना चाहते थे बल्ले बाद इन्हें वापस पविलन लौटना पड़ेगा वाह क्या क्लीन बैट स्वेंग छे रन बढ़िया अर्चा तक खूब सुरज शौज देखने मिले इस पारी में होगा और यह आउट गजब की फुर्ती दिखाई है फिल्डर ने यहाँ पर बहुत शानदार कैच पकड़ा कप्तान ने बढ़िया फिल्ड लगाई है और गेंद बाद भी फिल्ड के अनुसार ही गेंद बादी कर रहे है फिल्डरों के बीच गैप ढूने में कामियाब चार रन के लिए बढ़िया फॉर्म में लग रहे है बल्ले बाद सुन्दर शॉर्ड गैप में सीधा चार रन के लिए दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हे ये गेन फिर से डालनी पड़ेगी वाइट बॉल देखना होगा क्या गेन बाद शॉर्ट पिच गेन की कोशिश करेंगे इस पिच पे ये शॉर्ट बढ़िया है अच्छी टाइमिंग और गैप में भी मिल जाएंगे चार रन बल्ले बास को यहाँ जोश में खोश नहीं गवाना चाहिए अच्छा शॉट है ये बहुत ये अच्छा शॉट और गैन सीदा सीमा रेका के बार बल्ले बास अच्छे फॉर्म में दिख रहे है बड़ा शॉट बहतरी टाइमिंग छे रन के लिए दोनों बल्ले बाद एक दूसरे को मबारक देते हुए अपनी जीत की खुशी मनाते हुए साथ आज की मजदूरी यहीं खतम करते हैं और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है इसके फूट ठेट के मारो या फिर मॉंबत्ती मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए झाल स्थी यहीं तुम नहीं जाना चाहिए